तो वेल्कम बेक तो मैं यूट्यूब चैनल तो आप लोग अच्छ होंगे बढ़िया होंगे मैं भी अच्छी हूं तो गाइस आज मैं आपके साथ बहुत ही अच्छा प्रोडेक्ट सेया कर रही हूं एमाजोन से जो मैंने मंगाया हूं अपने यूज के लिए तो चलते हैं जैसे की धर के लिए मागाया मैंने तो गाइस जो डवरबेट के होते हैं ना थिरी लेयर के गद्ध का कवर होता है तो मैं थोरा जल्दी बोलूं क्योंकि मैं रिपीटी के तक खराब तो मैं सोच लिए हूं मुझे ना अपने बेट पे गद्धों पर ये कवर भी लगाना ह रिलेयर का तो मैं सोच दी जल्ड जल्दी आनवाज कर देती हूं अब यूडियो अच्छा लगए तो पीडि लाइक कर देना हाँ पेटा हाँ कोई बात नहीं पेटा है तो लाइक करें बहुत प्रियान से बना रही हो और चैनल पर पहली बार है तो पिली मेरे एक केस्ट है स मैं देखते हैं जैसे लोग लेते हैं माजोन वाले वैसा है या अलग थिरी लिए बाटरप्रूफ नो लीकेज अगर आपके फैमिली बच्चे वगेरा हैं छोटे जैसे कि कई वार जैसे मेरी आमी कि प्ला देते कई वार हम लोगों से भी फैल जाता है तो उसी के लिए मैंने जब्दे खराम ना जब्दे महंगे होते हैं और जब्दे खराम ना जल्दी से इसलिए मैं थिरी लेगर का बाटरपूरूफ मंगाया आप देखते हैं और प्राइस पर किरा सब कुछ में बादे में में अन्समें कर दूंगे आप लोगों से चेक आप करिएगा तो यह है जब्दे तको भी में आपन करते हूं मैंने अपने मेरा बाट जो है किंग साच का किंग साच का है बाट मेरा गवलाइकर मैंने किंग साच के मंगाया हुआ है इस पर कुछ लिखा हुआ है आपको देखा दो आपको जैसे कि अंदर फैब्रिक प्लास्टिक में मैट लगी हुई है तो गाइस यह है वह जैसे किनारी से गद्दे होते ना साइड वाला वह पार्ट आप इसको दवाख सकते हैं इसमें यह फूर इस पूरे में फ्रिल जैसी लाश्टिक लगी हुई है तो यह ठीरी लेयर का प्रूब देते हैं ठीरी लेयर और गद्दे आपके खराबने है है पूर यह दो दोई है लोई हूह है उपसे इसका इसाओ होगा है आप लोंको तो आयोप अच्छा लगा होगा मुझे ठीक लगा चलते हैं इसको बैड पर बिच्छा के फिर आपके साथ थो और इसमें क्लिप से करूंगी तो प्लीज सपोर्ट करिएगा तो चलते हैं बेड रोम की तरफ तो थिरी लेएर बोला हुआ है बट इसमें आयोप कि इसमें दो लेयर हो सकती है इसमें प्लास्टिक मैट है यह और बहुत ही सॉप्ट प्लास्टिक है ऐसा नहीं कि बहुत हाड हाड ही है बट यह ठीक है थोरा सा मुझे अच्छा लगा और इसका कपड़े की क्वालिटी करें यह थोरा समय सेल्क रिवांड में आ जाता है तो अच्छा लगा मुझे यह भी तो चलते हैं मैंने वगद्दी पर कबड को सेट कर लिए डाल दिया तो यह है फाइनल वाला लूप तो आपको क्यासा लगा कमेंट में जरूर लिखना और चैनल को प्लीज सब्सक्राइब कर लेना वीडियो को भी लाइक कर लेना थेंक यू